मोदी सरकार के आदेश के बाद देश में चाइनीज़ ऐप्स पर कल रात को बैन लगा दिया गया, जिसमें उनसाठ ऐप्स शामिल हैं। वहीं टिकटॉक भी इस लिस्ट में शामिल है। सरकार ने सुरक्षा को देखते हुए इन ऐप्स पर बैन लगाया है, लेकिन सरकार के इस फैसले पर अब हाल ही में टिकटॉक द्वारा सफाई दी गई है, जिसमें कहा गया है कि किसी भी यूज़र की जानकारी दूसरे देश, यहाँ तक कि चीन को भी नहीं दी गई। जानकारी के मुताबिक पीटीआई द्वारा टिकटॉक के लिए लिखा गया कि सरकार के आदेशों का पालन किया जा रहा है, लेकिन उसकी तरफ से किसी भी भारतीय यूज़र की जानकारी किसी भी दूसरे देश के साथ साझा नहीं की गई, यहाँ तक कि चीन के साथ भी नहीं। टिकटॉक द्वारा कहा गया कि सरकार की तरफ से उसने स्पष्टीकरण मांगा गया था। वहीं टिकटॉक के इंडिया हेड निखिल गांधी ने कहा कि भारत सरकार ने उनसाठ ऐप ब्लॉक करने का अंतरिम आदेश दिया है, जिसमें टिकटॉक भी शामिल है। हम इस आदेश का पालन करने की प्रक्रिया में हैं। हमें सरकार के संबंधित विभागों की तरफ से बुलाया गया था और सफाई देने का मौका दिया गया था। आगे निखिल गांधी ने यह भी कहा कि हम यूज़र की प्राइवेसी और इंटीग्रिटी को सबसे ऊपर रखते हैं। हालांकि सरकार का दावा इससे अलग और बेहद गंभीर है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.